हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने channel non tech tech with S N Y में। मैं premwati yadav। आज हम homeopathy medicine Euphrasia officinalis के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, इसका कॉमन नेम क्या है? इसका कॉमन नेम है आई ब्राइट। इसके प्रूवर है डॉक्टर हैनमन। ये स्क्रोफुलेरिएसी फैमिली की मेडिसिन है। तो हम ये देख सकते हैं, इसके नाम से ई से हमने कर लिया आई ब्राइट, एच से कर लिया हैनमन एंड एस से स्क्रोफुलेरिएसी फैमिली। अब हम इसके स्फीयर ऑफ एक्शन की बात करते हैं तो इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें म्यूकस मेम्ब्रेन में देखने को मिलता है। पर्टिकुलरली अगर हम देखें तो आई में, आई लीड्स में, upper portion of respiratory tract में एंड नोज म्यूकस मेम्ब्रेन में बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलता है। ठीक है, अब हम इसके जनरल सिम्टम्स की बात करें तो catarrhal affection of mucous membrane में इसका बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलता है। मीन्स क्या हुआ कि अगर म्यूकस मेम्ब्रेन में इन्फ्लामेशन हो जाए, जैसे आईज में इन्फ्लामेशन हो जाए, आई लीड्स में इन्फ्लामेशन हो जाए, कंजक्टिवाइटिस हो जाए पर्सन को, या तो नोज की म्यूकस मेम्ब्रेन में इन्फ्लामेशन हो जाए, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फ्लामेशन हो जाए, तब इसका बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलता है। प्रोफ्यूज एंड एक्रिड लैक्रिमेशन देखने को मिलता है पर्सन में। और जो भी होगा आई का डिस्चार्ज कैसा होगा, एक्रिड होगा, मतलब तीखा डिस्चार्ज देखने को मिलेगा। ठीक है, एंड कोराइजा मतलब क्या हुआ, नेजल डिस्चार्ज जो होगा ब्लैंड होगा। ब्लैंड मीन्स यहाँ पे क्या है कि कोई भी टेस्ट नहीं होगा जो भी नाक से डिस्चार्ज होगा। और जो आंख से डिस्चार्ज होगा कैसा होगा, तीखा डिस्चार्ज होगा, एक्रिड डिस्चार्ज होगा, एक्रिड लैक्रिमेशन होगा। ठीक है, और इसके आई को हम देखेंगे तो ऑल टाइम आंख में ना पानी भरा रहेगा। अगर कोई पर्सन है जिसके आंख में दिन भर पानी भरा हुआ है, आंख से डिस्चार्ज देखने को मिल रहा है, सुबह सो के उठ रहा है तो चपकी हुई है, तब भी हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। ये बहुत अच्छी एक्ट करती है, इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें आई में देखने को मिलता है। और, और इस पर्सन का कफ जो है ना सिर्फ दिन के समय हमें देखने को मिलेगा। ऐसा हमें और किस में देखने को मिलेगा, फेरम मेट में एंड स्टेफिसेग्रिया में। तो हम इसे याद कैसे कर सकते हैं, फेस, तो F for ferrum met, E for Euphrasia, S for Staphysagria. तो फेस में क्या हो रहा है, दिन के समय में सिर्फ कफ है। कफ की जो भी कंप्लेंट्स है जब पर्सन सो के उठेगा या मॉर्निंग के समय में हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा। अब हम इसके मेंसेस सिम्टम की बात करते हैं तो इसका मेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वुमेन में क्या देखने को मिलेगा, या तो मेंसेस सिर्फ एक दिन के लिए होगा या तो कुछ घंटों के लिए होगा। तो अगर कुछ घंटों के लिए हो तो हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। और इसमें हमें ना प्रोफ्यूज ऑफेंसिव एक्सपेक्टोरेशन देखने को मिलेगा। मतलब क्या हुआ कि अगर कोई पर्सन है, उसको कफ है और वो क्या कर रहा है, उसको निकाल रहा है कफ को, तो उसमें जो भी एक्सपेक्टोरेशन होगा, स्पूटम होगा या म्यूकस निकलेगा, वो बहुत ज़्यादा बदबूदार होगा और बहुत ज़्यादा मात्रा में होगा। ठीक है, और इस पर्सन में हमें बैड इफेक्ट देखने को मिलेगा आई में। अगर कोई पर्सन है गिर गया है, मैकेनिकल इंजरी हुई है या कोई चोट लग गई हो, कंट्यूजन हुआ है, तो आई के चोट हुआ है तो उसमें भी हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। इस मेडिसिन से एक्सटर्नल आई में अगर कोई चोट है तो इस मेडिसिन के द्वारा हम ठीक कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें इवनिंग के समय में एंड वार्म रूम में एंड घर के अंदर इंडोर्स में क्या देखने को मिलेगा, इसके जो भी कंप्लेंट्स हैं एग्रावेट हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। अब हम इसके जनरल सिम्टम्स की बात करते हैं तो इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें नजल कैविटी में, फेरिंग्स में एंड लैरिंग्स में, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलेगा। अब हम इसके हेडेक सिम्टम की बात करते हैं तो इसका हेडेक कैसा होगा, बस्टिंग टाइप का हेडेक देखने को मिलेगा। इसके हेड में ऐसा लगेगा कि इसका हेड जो है ना फट जाएगा और इसके साथ इसके आईज में जो है ना हमें ब्लर विजन देखने को मिलेगा या डेजलिंग ऑफ आई, मतलब हर एक चीज़ इसको बहुत ज़्यादा चमकीली चमकीली दिखाई देंगे, क्लियर विजन नहीं होगा। और इन सारे सिम्टम्स के साथ इस पर्सन में कैथरल डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, नेजल डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, आई डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, मतलब हेडेक भी हो रहा है, नोज एंड आई से भी डिस्चार्ज देखने को मिल रहा है। आई का जो भी डिस्चार्ज होगा कैसा होगा, एक्रिड डिस्चार्ज होगा। एंड नेजल डिस्चार्ज कैसा होगा, ब्लैंड। और यही अगर ब्लैंड डिस्चार्ज आई से हो एंड नोज से एक्रिड हो तो हम एलियम सीपा के बारे में सोचते हैं। ये बहुत कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है दोनों के बीच में, तो आप इसे याद रखिएगा। अब हम इसके हेडेक के एग्रावेशन की बात करते हैं तो इसको वार्म रूम में एग्रावेशन देखने को मिलेगा, लाइंग डाउन से इसके कंप्लेंट्स हेडेक के बढ़ जाएंगे। अब हम इसके नोज सिम्टम की बात करते हैं तो नोज में क्या देखने को मिलेगा इस पर्सन में, इन्फ्लामेशन हुआ है म्यूकस मेम्ब्रेन का, कैथरल कंडीशन देखने को मिलेगी, उसके वजह से नजल डिस्चार्ज होगा। और नजल डिस्चार्ज कैसा होगा, ब्लैंड डिस्चार्ज देखने को मिलेगा और नजल डिस्चार्ज के साथ भी आई डिस्चार्ज देखने को मिलेगा। इसके जो भी कंप्लेंट्स हैं नोज के वो exposure to warm, south wind and lying down से बढ़ जाएंगे। अब हम आई सिम्टम्स की बात करते हैं तो हमने पहले भी बात की है कि आई के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर कोई पर्सन है कंजक्टिवाइटिस से सफ़र कर रहा हो, ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे कंजक्टिवाइटिस। एंड नॉर्मल आँख कैसी होती है, नॉर्मल कंजक्टिवा है एंड कंजक्टिवा कंजीवा कंजक्टिवाइटिस होने के बाद, सॉरी, ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। और अगर किसी पर्सन के कॉर्निया में अल्सर हो गया हो उस समय भी हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कॉर्नियल अल्सर, ठीक है, उसमें ये बहुत अच्छा एक्ट करती है। अगर मार्जिन स्वेलन हो, लीड्स स्वेलन हो और बहुत ज़्यादा सिक्रीशन देखने को मिल रहा हो, लैक्रिमेशन हो और इतना ज़्यादा चुभन हो रहा हो पर्सन में, जैसे कोई रेत चुभती है ना आंखों को, वैसा चुभन हो रहा हो, बस्टिंग टाइप का पेन देखने को मिले, स्टिच हो रहा हो, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। इसमें और क्या देखने को मिलेगा हमें कि जब भी आई के सिम्टम्स आएंगे पर्सन में उसके साथ भी कोराइजा देखने को मिलेगा, मतलब नेजल डिस्चार्ज हर एक कंप्लेंट्स के साथ देखने को मिल रही है, eye and nasal discharge. Headache complain हो तब भी होगा इस वुमेन में या इस पर्सन में, और इसके अब हम आईज़ की बात करें कि इसका आँख कैसा देखने में होगा, तो लिड्स जो होंगी रेड हो जाएंगी, सॉलन होंगी, बर्निंग देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा टच को लेकर सेंसिटिव होंगी। ईचिंग पेन देखने को मिलेगा, ड्राइनेस फील होगी इसको आँख में, बर्निंग जैसा पेन होगा और जैसा कुछ आँख में चुभ रहा है वैसा सेंसेशन हमें मिलेगा। और इसका इवनिंग के समय exposure to south and warm से इसके कंप्लेंट्स जो है बढ़ जाएंगे, ठीक है। अब हम इसके कफ सिम्टम की बात करते हैं, तो ये कफ के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो अगर कोई पर्सन है और उसमें कफ हो रहा हो और कफ जो हो ना साउथ विंड में एग्रावेट हो जा रहा हो, साउथ की हवा अगर पड़े तो एग्रावेट हो जा रहा हो, हैकिंग कफ देखने को मिले, जो भी एक्सपेक्टोरेट कर रहा हो, जो भी निकाल रहा हो स्पूटम, तो वो बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव हो, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। इसके साथ आई एंड नजल डिस्चार्ज देखने को मिले तब भी सोच सकते हैं। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्वॉल्वमेंट हो तब भी इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। और कफ के साथ हमें एक्सेसिव लैक्रीमेशन भी देखने को मिले, ऐसा हमें नेट्रम म्यूर में भी मिलता है, तब भी सोच सकते हैं। डे के समय हमें कफ ज़्यादा देखने को मिलेगा, ऐसा हमें फेरम मेट स्टेफिसेग्रिया में भी देखने को मिलता है। इसे हम फेस से याद किए थे, मैंने पहले ही बात की थी। अब हम इसके फीवर की बात करते हैं, तो इसके फीवर में इरप्टिव फीवर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इरप्टिव फीवर लाइक मीजल्स हो किसी पर्सन में, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। किसी को फीवर आ रहा हो, उसके साथ पर्सन को ठंड लग रही हो, रैशेस हो बॉडी में, तब हम सोच सकते हैं। इरप्शंस हो, मीजल्स हो, फर्स्ट स्टेज की मीजल्स हो, फीवर हो, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। ये बहुत अच्छा एक्ट करती है। अब हम इसके जनरल मोडालिटी की बात करते हैं, तो इवनिंग के समय में बेड से, इंडोर्स, वार्म से, मॉइस्चर से, after exposure to south wind and touch से इसके कंप्लेंट्स में हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा और इसको कॉफ़ी से एंड डार्कनेस से रिलीफ होगा, एम्यूलेशन होगा, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। अगर आपको पसंद आई हो तो please share, subscribe and like my channel. Thank you for watching.